अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ souffle pancakes बनाने की रेसिपी, जो कि जापानीज़ स्टाइल Pancakes हैं और बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनकर तैयार होते हैं और बनाना आसान भी बहुत होता है और सबको पसंद भी बहुत आते हैं। आपके घर में बच्चे हों या बड़े, सभी को आप ये सर्व कर सकते हैं और सभी इसको बहुत शौक़ से खाने वाले हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं souffle pancakes.
सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और इसमें डालेंगे दो अंडों की सफ़ेदी। तो यहाँ पर दोनों अंडों की सफ़ेदी मैं निकाल लूँगी। सफ़ेदी को हमें एक साइड में रखना है और जर्दी को हमें दूसरी साइड में रखना है। तो यहाँ पर दोनों अंडों की सफ़ेदी मैंने निकाल ली है। इसको हम एक साइड में रख देंगे और एक दूसरा बाउल ले लेंगे और इसमें हम डाल देंगे दोनों अंडों की जर्दी। तो यहाँ पर सफ़ेदी और जर्दी को हमें सेपरेट कर लेना है अलग अलग बाउल में। और अब हमें इसको अच्छी तरह से फेंट लेना है। तो इसके लिए मैं हैंड ब्लेंडर का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये पैनकेक बनाने के लिए हैंड ब्लेंडर बेस्ट होता है क्योंकि यहाँ पर हमें इसको बेस्ट लेवल पर फेंटना होता है, जर्दी को भी और सफ़ेदी को भी।
लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो फिर आप हैंड विस्कर भी यूज़ कर सकते हैं। हाँ, आपको टाइम ज़्यादा लगने वाला है फिर। अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून दूध, नॉर्मल टेम्परेचर का उबला हुआ दूध है ये, और एक टीस्पून डालेंगे इसमें baking powder और तीन टेबल स्पून डालेंगे मैदा यानी कि all purpose flour, और अच्छी तरह से फिर से इसको ब्लेंड कर लेंगे। और हाँ, इसमें एक टीस्पून vanilla essence भी डालेंगे। मिला देंगे इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से। तो अभी इस जर्दी के मिक्सचर को रखेंगे एक साइड में और अब हम चलते हैं सफ़ेदी को फेंटने के लिए। सफ़ेदी में हम डालेंगे एक टीस्पून नींबू का रस या फिर सिरका। अगर आप नींबू का रस या फिर सिरका नहीं डालेंगे तो फिर आपकी सफ़ेदी फ्लफ़ी नहीं होगी। तो इसमें नींबू या फिर सिरका डालना ज़रूरी है, जिससे कि ये जो हमारी जो सफ़ेदी है ना एकदम फ्लफ़ी सी हो जाएगी और बिल्कुल एक क्रीम की फॉर्म में आ जाएगी। बस इसको हाई स्पीड पर तीन से चार मिनट के लिए हमें ब्लेंड करना है। जब इसमें स्टिफ पीक्स फॉर्म होने लगेगी, वन बाय फोर कप पिसी हुई शक्कर डालेंगे, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके तीन बैचेस में इसको डालेंगे। थोड़ा सा डालेंगे, ब्लेंड करेंगे, थोड़ा सा डालेंगे, ब्लेंड करेंगे। एक साथ पूरी शक्कर नहीं डालनी है, इस बात का ध्यान रखना है। और ये देखिए, ये हमारा मिक्सचर तैयार है और आप इसकी स्टिफ पीक्स देख सकते हैं। ये देखिए, एकदम परफेक्टली डन है ये। तो अब हम आ जाते हैं जर्दी की तरफ और ये थोड़ा थोड़ा मिक्सचर इसमें डालते जाएंगे और हल्के हल्के हाथों से इसको मिलाते जाएंगे। बहुत तेज़ी से इसको नहीं मिलाना है क्योंकि इसमें जो हवा फॉर्म हुई है वो हमें इसमें बनाए रखनी है। ज़्यादा मिक्स करने से इसके अंदर जो हवा फॉर्म हुई है वो कम हो जाती है और फिर ये मिक्सचर नीचे बैठ जाता है। तो बस हल्के हल्के हाथों से इसको मिलाएंगे। तो यहाँ पर हमारा मिक्सचर तैयार है। अब हम चलते हैं Pancakes बनाने के लिए। आपको फ़ौरन ही Pancakes बना लेने हैं, इसको रखना नहीं है। अगर आप इसको रख लेंगे तो फिर ये मिक्सचर नीचे बैठ जाएगा।
अब हम मीडियम फ्लेम पर एक पैन को गर्म करेंगे और इसमें थोड़ा सा BTER डालेंगे, बस हाफ़ टी स्पून के करीब, और सिंपली इस BTER से इस पैन को ग्रीस कर लेंगे। आपके पास BTER नहीं है तो फिर तेल या फिर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब वन बाय फोर कप से मेजर करके मैं इसमें मिक्सचर डाल रही हूँ। मिक्सचर को बस एक जगह डालना है, इसको स्प्रेड नहीं करना है। जैसे कि हम पतले वाले PANCAKES बनाते हैं, ये वैसे PANCAKES नहीं हैं, ये फ्लफ़ी से होते हैं। तो इस मिक्सचर को हम इस तरह से पोर करेंगे कि ये मिक्सचर बस एक के ऊपर एक इस तरह से इकट्ठा रहे, ये फैले नहीं ज़्यादा, इसको मिनिमम फैलाना है। जितना मिनिमम फैलेगा उतने ही ये फ्लफ़ी बनेंगे। अब हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा कर देना है और इसके साइड्स में हम पानी डालेंगे। पानी इस तरह से डालेंगे कि ये पानी पैनकेक को टच ना हो। सिंपली इस पानी की भाप से हमें इनको पकाना है। तो बस आप इसको ढक देंगे और ढक कर डेढ़ से दो मिनट के लिए इसको कुक करेंगे। उसके बाद एहतियात के साथ इसकी साइड को बदलेंगे। धीमी आंच पर डेढ़ से दो मिनट के लिए मैंने इसको पकाया है और भाप से ये अच्छे खासे एक तरफ से पक गए हैं। अब हमें एहतियात के साथ इसकी साइड को बदल देना है। बहुत केयरफुली यहाँ पर इसकी साइड को बदलेंगे और दूसरी तरफ से भी इसको ढक कर हम पकाएंगे। दोबारा से हमें इसकी साइड में पानी डालना है एक टीस्पून के करीब। बस ध्यान रखिएगा पानी पैनकेक को टच ना करे, वरना फिर ये सॉगी हो सकते हैं। फिर से ढक देंगे और दो से तीन मिनट के लिए दूसरी साइड से भी इसको पका लेंगे। यहाँ पर हमारा souffle pancake बनकर तैयार है और दूसरी साइड से भी मैं आपको दिखाती हूँ, ये परफेक्टली डन है। ये देखिए, तो बस हमारा पैनकेक रेडी है। अब हमें इसको सर्व कर लेना है। आप अगर मेक श्योर करना चाहते हैं आपका souffle pancake ठीक से पका है या फिर नहीं, तो फिंगर से हल्का सा इसको प्रेस करके देखिएगा। अगर ये कच्चा बाहर नहीं आ रहा है, यानी कि ये स्पंज जैसा हो रहा है, तो समझ लीजिएगा ये ठीक से पक चुका है। तो बस अब हमें इसको सर्व करना है। तो इस तरह आपने देखा souffle pancake बनाना कितना आसान है। बस थोड़े से BTER और शहद के साथ मैं इसको गार्निश करूँगी, जिससे कि इसका टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा। आप चाहें तो MAPLE SYRUP का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। शहद की जगह पर आप MAPLE SYRUP यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल है। मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ, ये अंदर से भी परफेक्टली डन है। ये देखिए, एक स्पंज की फॉर्म में आ रहा है अंदर से, यानी कि ये बिल्कुल भी कच्चा नहीं है, एक स्पंज की तरह इसमें जाली बन चुकी है। आपको सिंपली इसको मेरे बताए मेथड से कुक करना है। थोड़ा सा पानी डालकर भाप के साथ जब आप इसको पकाएंगे तो आपका पैनकेक एकदम परफेक्टली डन होगा। आपके घर में अगर बच्चे हैं तो ये तो उनको बहुत पसंद आने वाला है। आप इन PANCAKES को उनको बना कर दीजिए, वो आपके फ़ैन हो जाएंगे। उम्मीद करती हूँ souffle pancake की ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। ज़रूर से ट्राई करिएगा और मुझको अपनी फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा आपके souffle pancakes कैसे बने। रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो मेरे आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। और मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो करिएगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।